हेलो फ्रेंड्स मैं हूं जब्रीज परसाथ और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल क्वालिटी परफेक्ट इंडिया दोस्तों आप सभी को इस चैनल पर स्वागत है आज का जो हमारा टॉपिक है वह है रवर मोल्डी के बारे में इसके पहले हमने प्लास्टिक मोल्डी के बारे में वीडियो बनाए जिसे आप लोगों ने बहुत पसंद किया इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद और नए वीवर से हमें रिक्वेस्ट है कि वह यदि अभी तक आपने वीडियो नहीं देखा है तो हमारा जो प्लास्टिक मोल्डिंग वाला वीडियो जरूर देखे उससे आपको बहुत सारे जनकारी मिलेगी प्लास्टिक के बारे में दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं कि आजकल कोई भी प्रोड़क्ट बनाया जाता है चाहें वह आटो मोटिस सेक्टर में कार हो या पाइक हो या मोटर साइकिल हो कोई भी हो उसमें तीन तरह का प वीडियो लेके आया हूँ आज का जो एजेंडा हमारा रहेगा वह रहा है कि रवर मोल्डिंग रवर किसे करते हैं रवर कितने तरह का होता है रवर का प्रोसेसिंग कैसे करते हैं रवर का मोल्डिंग कैसे किया जाता है और हम इसके बाद जानेगे कि कॉंप्रेशन मोल्ड Technical Cr황 moulding lying में अंतर क्या होता है इसके बार लास्ट में जानेगे कि गचार क्या क्या होता है और इसका हम स्लूसन कैसे करते हैं तो द्धों आये सुरू करते हैं सबसे पहले हम भात करते हैं दाबर क्या होता है कि रबड एक स्ट्रॉंग और water group material होता है जो बहुत ही elastic होता है और जो इसका अगर हम बात करें बनाने का तो रवर जो है या तो फिर रवर के पेंड के जूस से बना जाता है या फिर केmically यानी रसानिक पदार द्वारा rubber बना जाता है आई दोस्तों हम बात करते हैं rubber के type के बारे में rubber आजिए पांच-तरह के पाया जाता है आइं को हम एक करके समझते हैं सबसे पफला है वह नेट्रल रभर का मतलब होता है यह न अर कंद्र करते हैं नेचिरल रभर कर तें नेचिवर रभर के पेंड के जुज से बनाया जाता है, सबसे पहले उसको हम अग्राश्च को उसको कुछ प्रोसिसिंग कर आ पर सीट बना द दूसरा जो रवर का जो टाइप है हुआ है EPDM EPDM का मतला होता है Ethylene Propylene Dine Monomer EPDM EPDM एक synthetic rubber होता है या natural rubber नहीं होता है synthetic rubber होता है जो कि इसमें जो heat resistance और oxidation resistance और weather resistance जबरजस्ट पाए जाता है और इसका अगर हम product की हम बात करें तो इसका हम sealing के पदाख बनाने में नहीं seal बनाने में काम आता है gasket बनाते हैं या फिर हम rubber के horses बनाते हैं यह रहा आपका EPDM तिसरा जो है type है वो है आपका NBR का फुल पहुता है nitrile butadime rubber यानि कि यह भी एक synthetic rubber होता है और इसमें जो property जो पाए जाता है oil resistance property बहुत जबरजस्ट पाए जाता है इसलिए इसको automotive sector में इसका बहुत जादा यूज किया जाता है यह इसमें इससे हम gasket बना सकते हैं sealing बना सकते हैं और भी बहुत सारा product बना सकते हैं जो automotive sector में यूज के जाता है जहां पर आयल का यूज होता है वहां पर इस को हम यूज कर सकते हैं रवर प्रोड़क्ट को फोर्थ जो है वो है SBR यानि कि Sterine Butadine Rubber SBR क्या होता है कि यह एक Synthetical Rubber होता है जिसमें जो यही कारण है कि जो आपका सिल्कन रवर का नाम से लग रहा है कि इसमें जो कंपाउंड रहेगा वह सिल्कन होगा यह भी एक सिंथेटिकल रवर होता है जिसका थर्मल कंड़क्टिविटी जो है बहुत लो होता है और इसका अगर हम पोड़क्ट की बात करें तो आटोमोटिव सेक्टर में यूज होता है इसके सांथ सांथ आपको हाउस अप्लियंसेंस में जैसे कि कोई समान रखने का सबसे पहला है मैस्टिकेशन उसके बाद है मिक्सिंग तीसरा है आपका सेपिंग और फोर्थ है क्यूरिंग आई इसको एक एक करके समझते हैं जैसा कि हम जानते हैं कि रवर्ड को डरेट यूज नहीं कर सकते हैं उसमें केमकल मिला जाता है और कुछ प्रोसेस कड़ते हैं सबसे पहले जैसे नेच्रोल रवर्ड या इन्वीर है उसको हम सियरिंग करके उसको हम तोड़ते हैं तोड़ने से क्या होगा है कि जो हमारा नेच्रोल रवर्ड का जो मोलकुल है वह तूड़ जाता है और इजली फ्लो होने लाइक हो जाता है सबसे पहला हमारा जो process होता है mystication का होता है जिसमें हम shaving के दुआरा rubber पर molecules को हम तोड़ते हैं easily flow होने के लिए दूसरा इसमें है कि जब mystication कर लेते हैं उसके बाद मिक्सिंग करते हैं मिक्सिंग में हम chemical यूज करते हैं आप यह का चरव होता है जो सबसे बेस मेटरियल जो यूज करते हैं जैसे कि नेचुरल में अगर उन्चिक आर यूज करेंगे तो समय कारवन बलैक होगा टी एम्टी होगा उसके बाद कैलसिंग होगा जिंक ऑक्साइड होगा क्रांग होगा और क्यूरिंग एजेंट डालते जैसे sulfur इस टाइप का हम करते हैं. mixing भी दो इस्टेप में के जाता है, सबसे पहले तो हम mixing जो करते हैं उसमें यह chemical जो हमने बात किया उसको मिलाते हैं और next में जब प्रोड़क्त बनाने के पहले हम क्यूनिंग एजेंट भी इसमें जैसे sulfur है उसको mix करते हैं और उसके बाद हम मोल्ड के अंदर में बनाने के लिए दोस्तों mix जो है या investigation जो होता है डो ससे सकते हैं ऐक तो होता है Nada nouder नी दर ईक machine होता है जिसमें m väーレर मेली करते है उसमें हम इसको mixing कर सकते हैं, तो ये रहा आपका mistigation और mixing का किसे तरह जो इस टेप होता है, वो shaping का है, दोस्तों, जब हम mixing करते हैं तो उसके बाद हम उसको seat बनाते हैं, seat बना बना करके एक दूसरे पर हम रख देते हैं, इसे हम जिसको हम badge करते हैं, और ही एक तुसरे केशन के चिंके नहीं और करने सय लिइक डिक रभी, परड़ में ऑ उस प्रोडक्ट का जहां हम काण काड़ करके उस theo प्रोडक्ट आपके हम प्रोडक्ट बनाते है जहां के मोडल के हम फ्रोड करते हैं रॉबड यो बना है वह पच्छा रवड है इसको हम डारेक्ट पोड़क्त नहीं बना सकते हैं उसको Qunilig करना पड़ता है करते हैं ताइम जो है वो डिपेंड करता है प्रोड़क्ट के उपर की कितना समय में कौन सा प्रोड़क्ट रहता है तो यह रहा आपका रवर का प्रोसेसिंग कैसे की जाती है मिस्टिकेशन, मिकसिंग, सेपिंग और कीवी आएब हम बाब करते हैं की रवर का मोलनी कैसे की जाता है देखिये हमने अभी तक है जो हमने देखा की रवर को मिकसिंग किया उसके सेप किया अब उसको मोल्ड मेल काना है हÏं उसके बाद pressure ते उसको हम हीट करते हैं इससे हमton को बलुडिंग करते हैं sic to proper Elle कि बात करें तो यह तीन तरह से किया जाता है एक होथा shred दूसरा कींजेक्षण मोड्डिंग तिसरा छाट ट्रॉस्थों हंश जरनेरली ऑक् मोटिप सेक्टार में compression मोल्ड अर्वर इंजेक्शन मोल्ड ही उसक्या आयो इसको एक है समझत Hier है ऐसे पहले हम बाप करते हैं कि कि इस एक सिंपल मोल्डि Transform होता है जिसमें हम सीट विर सीट करते हैं विज उसके बाद उस प्रेसर पे जैसा रिक्वाइट प्रेसर पे इसको प्रेसर दे करके उस मोल्ड को हीट करते हैं क्यूरिंग करते हैं और उसके बाद उसमें से जो हम प्रोड़क्त निकलता है वह से हमारा जैसा सेफ चाहिए वैसा बन करके निकल जाता है दूसरा चीज है रब पढ़ाई के अंदर मोड के अंदर ऐंक हूआ पना है उसको मॉल्टन स्टेज में लाकरके मूल्ड के अंदर में इंजक्त करते हैं जिसे हम भी रबर इंजक्षों मोल्डिंघ करते हैं इसमें जब हमारा है उस तोंधार ल इब प्रेसर पे और उसकोका कि टम्ध्रेचर पे उसको घरम करते हैं और हमारा प्रोडक्ट बनने के निकल जाता है। तीसरा जो है transfer molding या rubber injection molding की तरह ही होता है इसमें rubber का cavity के अंदर तब डालते हैं जब हमारा mold जो है secure हो जाता है तो दोस्तों यहां तक हमने देखा कि कितने तरह का rubber molding होता है, तीन तरह का होता है, compression molding, rubber injection molding और transfer molding आई दुरसताब हम बात करते हैं कि Compression Molding और Rubber Injection Molding में में अंदर क्या होता है सबसे पखले हम बात करते हैं साइज अब प्रोड़क्ट के लिए करके Size जब प्रोड़क्ट कर हम बात करें, तो बड़ा Size का जो प्रोड़क्ट अगर बनाना है, तो हम उसको compression molding में बनाते हैं, और अगर हमें छोटे-छोटे part बनाना है, तो हम injection rubber injection molding में बनाते हैं. दूसरा चीज है कि आपका production time को लेकर करें यदि हम production time की बात करें तो rubber injection molding में production का time बहुत ही कम लगता है और mass production जिसमें ज्यादा निकलता है as compared to compression molding. तिसरा चीज है कि quantity के बारे में देखिए जैसा कि हमने बात कि compression molding में जो है वो simple molding होता है उसमें production नहीं निकल पाता है अगर quantity अगर हमें निकलना है तो हमें rubber injection molding को हमें follow करना पड़ेगा. फोर्थ जो है quality के बारे में देखिए compression molding में जो quality product निकलता है वो उतना सही नहीं निकल पाता है as compared to आपका injection rubber injection molding में यानि कि rubber injection molding में जो है आपका quality अच्छा maintain कर सकते हैं उसमें tolerance भी अच्छा से maintain कर सकते हैं. फिप्थ जो है shape of the final product यानि कि हम किस type का shape बना सकते हैं देखिए जो compression molding है उसमें simple simple हम product बनाते हैं जिसमें complex size ना हो तो उसमें हम बना सकते हैं लेकिं injection molding में आपका critical dimension भी और complex item भी हम बना सकते हैं rubber का injection molding में तो दोस्तों यह रहा आपका की हमने देखा कि compression molding और rubber injection molding में क्या different होता है आई दोस्तों हम बात करते हैं कि molding defect क्या होता है rubber में देखिए molding defect अगर हम male बात करें तो 5 तरह का पाए जाता है आई इसको हम यह करके समझते हैं सबसे पहला है short fill यानि इसे हम short short भी करते हैं इसका मतलब यह है कि जो हम product बना रहे हैं वो पूरी तरह से नही ही बन पाता है कुछ उसमें short पढ़ जाता है जिसे हम short fill करते हैं यह क्यों होता है यदि हमारा product जो material हम यूज कर रहे हैं मोल्ड के अंदर यदि वह sufficient नहीं रखेंगे तो short fill हो जाएगा इसके और भी possible बहुत सारे कारान होता है जिसका solution में बता रहा हूं एक तो आप पहले जाए जो भी material जो हमने बैच हमने बनाया है और उसको यूज कर रहे हैं मोल्ड के अंदर वह sufficient उसमें रहना चाहिए दूसरा है कि आप उसमें high melt flow जो material होता है उसको आप यूज कर सकते हैं injection molding के लिए और आपका मोल्ड का temperature increase कीजिए अगर short fill आ रहा है तो उससे भी दूर ह हो जाता है और उसमें आपका जो increase कर सकते हैं आपका speed को increase कर सकते हैं और back pressure जो है उसको आपको increase करना पड़ेगा तो यह कुछ possible कारण है और जिसका हम solution आपको बताया दूसरा जो problem आती है वह shrinkage किसे करते हैं देखिए जब हमारा mold के अंदर में जो product हमारा cavity के अंदर रहता ह पार्ट यदि हम निकालते हैं तो वह जो size होना चाहिए वह size ना करके छोटा हो जाता है shrink हो जाता है इस problem को हम shrinkage करते हैं इसका कारण क्या है इसका कारण main यह है कि आपका जो cavity जो है उसका जो pressure है उसको आपको increase करना पड़ेगा यानि कि cavity pressure increase करने से आपका shrinkage का problem दूर हो सक करता है दूसरा इसका आप कर सकते हैं कि जो adequate cushion है उसको maintain करके रखना है तीसरा जो है excess flash देखिए rubber पार्ट में flash तो आती है लेकिन वह बहुत पतला होता है तुरंत remove हो जाता है लेकिन कभी-कभी ज्यादा excess flash आ जाता है जो कि हमारे लिए problem कर देता है flash आने से क्या होता है एक तो हमें visually defect हो जाता है और दूसरा है यदि हमारा product sealing type का बना है तो वह कहीं हम उसको fit करेंगे तो leakage होने का chance है तो excess flash के लिए कारण क्या होता है देखिए सबसे पहले आपको clamp देखना है कि जो आप mold का clamping कर रहे है वह side हमसे clamp हुआ है या नहीं हुआ इसके अलावा आपको flash अगर ज्यादा आ रहा है तो आपका cavity का pressure जो है आपको decrease करना पड़ेगा या दो तीन चीज़ आप करेंगे तो आपको excess flash नहीं आएगा अगे अब हम बात करते हैं वार्पेज का वार्पेज क्या होता है देखिए यदि आपका product mold से निकल रहा है और या तो फिर आपका जो injection fill rate है वो ज्यादा है तो वार्पेज आ सकता है तो इसके लिए क्या करना पड़ेगा इसके लिए ये करना पड़ेगा या आपको cycle time increase करना पड़ेगा और आपको injection fill rate जो है वो आपको decrease करना पड़ेगा जो fifth जो है बिटिलनेस का बिटिलनेस क्या होत करने के लिए सबसे पर आपको इंजेक्शन जो फिलिंग रेट है उसको आपको इंक्रीज करना पड़ेगा और दूसरा चीज ध्यान रखिए कि उस रबर जो पॉड़क्ट हम मिट्सिंग कर रहे हैं उसमें कोई फॉरेन मेट्रियल जो कॉंटामिनेंट है वह बाहर ही कुछ ना हो वह भी हार्ड कर देता और बिट्लेस कर देता है तो यह जो चार पांच चीज हमने बताया यह डिफेक्ट है प्रोड़क्ट के लिए जो हमारा रबर प्रोड़क्ट बनता है और उसको कैसे दूर करते हैं सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाएं जिससे की इस तरह से वीडियो यदि मैं अप्लोड करूं तो सबसे पहले इंटिमेशन आपको मिले तो दोस्तों नेक्स्ट वीडियो तक आप सभी से इजादत चाहता हूं थैंक्यू थैंक्यू सो मच